Hello friends, welcome to mycareerpathshala. आज का इस वीडियो में हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, वो है आपका NEET 2023 Application में जो मिस्टेक्स हैं उसको हम लोग आज देखते हैं कि मेनली जो हमारे documents upload करने हैं उसमें क्या-क्या हमारी मिस्टेक्स हो रही हैं। और हमारे पास चूँकि कॉल्स आता रहता है, स्टूडेंट्स का फीडबैक होता है जिसमें कि हमें पता चलता है कि मेजरली स्टूडेंट कहाँ पर मीन्स मिस्टेक कर रहे हैं और कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको कि मैं यहाँ से कॉमनली आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ सो that कि आप अपना एप्लीकेशन एरर फ्री यहाँ पे upload कर सकें सारी चीज़ों को। सो फर्स्ट मिस्टेक मुझे जो समझ में आया कि अब जो जितने भी documents हैं, फ़ोटोज़ है और signature, thumb impression, finger impression, तो इन सब में जो गलतियाँ हो रही हैं वो है साइजेस को लेकर के और उसकी फॉर्मेट को लेकर के। सेकंड थिंग, जिस फॉर्मेट में एनटीए ने लिखा है कि आपको इसी फॉर्मेट में आपको ये फ़ोटो देना है, आपका थंब impression देना है, फिंगर impression देना है, सिग्नेचर देना है, तो वो भी आपके आपसे कहीं ना कहीं कुछ गलतियाँ हो रही है। अच्छा, सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर क्या है कि no correction facility including category change will be given at any stage after the registration. तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात होती है कि अगर जो इस तरह का इंस्ट्रक्शन पहले से एनटीए ने मेंशन किया हुआ है तो you are helpless. जब आपसे गलतियां हो रही हैं और आप उसको करेक्ट करने के लिए अब एलिजिबल ही नहीं है तो आपका कैंडिडेचर रिजेक्शन में जा सकता है। इसलिए बी केयरफुल, एक्सट्रीमली केयरफुल, तभी आप जाकर document upload करें या अपने एप्लीकेशन को कंप्लीट करें। तो कुछ एक चीज़ें हैं जो मैं आपको यहाँ से जो स्टूडेंट्स के अपने कॉमन मिस्टेक्स हुए हैं उनके उनके ऊपर ही बात करता हूँ। साइजेस document के एंड फ़ोटोज़ के जब तक आपके करेक्ट नहीं होते हैं तो वो upload नहीं लेता है एप्लीकेशन में। जब भी आप अपने document जैसे आपका टेंथ के सर्टिफिकेट एंड आपका एड्रेस प्रूफ एंड जो भी फ़ोटोज़ है, जो आपका सिग्नेचर है, थंब impression, finger impression, ये सब आपका upload तभी होगा जब वो करेक्ट साइज में आप उसको upload करते हैं। और फॉर्मेट भी जो जेपीजी फॉर्म में है उसको आपको उसी में डालना होता है, जो पीडीएफ है वो पीडीएफ में ही जाता है। तो स्टूडेंट्स ने जो मेंशन किया है, एक ने बताया कि फ़ोटो जो है उन्होंने कहीं ट्रिप या पार्टी फंक्शन में गए थे, किसी मैरिज फंक्शन में गए थे और उसी फ़ोटो को उन्होंने क्रॉप करके उसी का पासपोर्ट साइज, postcard size बना करके सॉफ्टवेयर की मदद से उसको इन्होंने क्रिएट कर लिया है लेकिन बैकग्राउंड में उनके जो है कहीं पंडाल आ रहा है, कहीं स्टेज आ रहा है, किसी का कुछ नेचुरल व्यू आ रहा है, जैसे सी है, माउंटेन है, ब्रिज है, बोट है, कुछ जंगल का व्यू है, कुछ ऐसा बैकग्राउंड में आ रहा है। तो देखिए ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा फ्रेंड्स, क्योंकि आपको बहुत ही क्लियरली मेंशन किया हुआ है और एक नहीं कम से कम फोर फाइव प्लेसेस में इंफॉर्मेशन ब्रोशर में मेंशन किया हुआ है कि वाइट बैकग्राउंड ही आपके फ़ोटो का होने चाहिए और फ़ोटो में आपका फेस कवरिंग जो है वो कवरेज जो है वो 80 परसेंट का होना चाहिए। तो आपको इस तरह से कैजुअल बिहेवियर जो आपका फ़ोटो के साथ है कि आपने अपने तरफ से किसी फ़ोटो को उठा करके और उसको फ़ोटोशॉप किया हुआ है, तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। आपने गॉगल्स पहने हुए हैं, कैप लगाया हुआ है, मास्क लगाया हुआ है, एनीथिंग लाइक दैट जिसमें कि आपका फ़ोटो जो है वो क्लियर नहीं है या फिर आपके दोनों ईयर्स जो है वो सामने नहीं दिखाई पड़ रहे हैं और आपका कहीं से भी फेस से ज़्यादा कवरेज जो है सो आपके शोल्डर का हो रहा है, चेस्ट का हो रहा है, तो फिर ये फ़ोटो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक है, ये फ़ोटो आपका नहीं एक्सेप्ट होगा। दूसरी जो गलती है फ़ोटो को लेकर के वो है फ़ोटो के ऊपर name and date of click वो मेंशन ही नहीं किया। तो फ्रेंड्स आपको ये चीज़ करना चाहिए और अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरा है तो इस चीज़ को पहले ही आप कर लो। फ़ोटो के ऊपर आपके name and date of click होने ही चाहिए। थर्ड है फ़ोटोज़ के ऊपर नेम एंड डेट मार्कर से लिख दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, बट आपने अगर मैट फिनिश में फ़ोटो लिया है तो मार्कर उस पर टिक पाएगा, अदरवाइज़ जो आपका ग्लॉसी उसमें है फिनिश में है फ़ोटो जो जिसके ऊपर पेन नहीं चल सकता या फिर वो मिट जाता है कोई भी चीज़, तो फिर वो आपका दिक्कत फिर आ जाएगी। इसलिए आप ध्यान से इस चीज़ को देखिए कि मार्कर से आपने लिखा है तो मैट फिनिश के फ़ोटो पे ही वो लिखा जा सकेगा, नहीं तो ऐसे आप स्कैन करोगे फ़ोटो को तो वो फिर गड़बड़ हो जाएगा। फ़ोटो बैकग्राउंड वाइट नहीं होने से ये आपके लिए दिक्कत होती है, बट बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। वाइट बैकग्राउंड अगर जो नहीं भी है तो फ़ोटोज़ बहुत बारी एक्सेप्ट हो गए हैं। एनटीए ने बाद में इस चीज़ का जो है एक आ, पहले मेल कर दिया था स्टूडेंट्स को कि आपके फ़ोटो का बैकग्राउंड सही नहीं है तो ये एक्सेप्ट नहीं होगा, आप इसको ठीक करिए। करेक्शन फैसिलिटी नहीं मिलेगा, लेकिन एनटीए के ऊपर है कि वो आपको फैसिलिटेशन ऐसा देता है तो फिर मंथ के एंड में या फिर आफ्टर द एप्लीकेशन जो डेट है, क्लोजिंग डेट है, उसके बाद जो है, वैसे तो डेट बढ़ाई भी जाती है, लेकिन फिर भी अगर कुछ ऐसा क्लोज टू एकदम से रहेगा कि भाई अब डेट नहीं बढ़ाई जाएगी तो एनटीए आपको बोलेगा, तो उससे ज़्यादा प्रॉब्लम आपको नहीं है।
नेक्स्ट जो आपका एक प्रॉब्लम ये भी आता है कि फ़ोटो पर जून 2022 की डेट है, लास्ट ईयर की ही फ़ोटो आपने अभी इस साल भी यूज़ करना है, तो इसको या तो फ़ोटोशॉप से कहीं एडिट कर सकते हैं, किसी भी तरह से उसको एरेज करके डेट जो है वो चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट जो फ्रेंड्स क्या होता है कि जैसे किसी ने बताया मुझे कि वो लोग एक साथ ग्रुप में उन्होंने फॉर्म फिल किया और उसमें क्या हुआ कि फिंगरप्रिंट जो है और थंब impression जो है वो मिक्स हो करके upload हो गया, यानी कि किसी किसी का थंब impression किसी और का था और किसी और में एप्लीकेशन में upload हो गया। तो ये ग्रुप में जब भी आप करते हो ऐसा तो अपना अपना डॉक्यूमेंट को पहले आप सेग्रीगेट करके रखिए, बाइफर्केट कर रखिए, उसके बाद फिर इसको upload वगैरह करिए, क्योंकि आपके एप्लीकेशन का जो भी चीज़ है आपका ही होगा तो वो एक्सेप्टेबल होगा। और इसमें क्लियरली मेंशन भी है ब्रोशर में कि अगर आपने कुछ ऐसी गलती की है तो फिर ये रिजेक्शन हो सकता है। आप देखिए इस चीज़ को कि अगर आपने ऐसा किया कि आपका मिक्स मैच हो गया है तो फिर ये अनफेयर मीन्स में आ जाएगा, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी फ्रेंड्स। इसलिए ध्यान दे करके इस चीज़ को भी आपको अपने documents वगैरह upload करने हैं। अब क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे भी थे जिसने कि बताया कि photo finger and thumb impression वाले कॉलम में upload हो गया। मतलब अब साइजेस तो उनके बराबर दिए हुए हैं टेन टू टू हंड्रेड के भी करके तीनों के। तो अब इसमें क्या दिक्कत आई कि भाई फ़ोटो की जगह इन्होंने थंब impression कर दिया या फिर थंब impression हुआ ही नहीं upload, क्योंकि एक्स्ट्रा कॉलम तो है नहीं, और थंब impression जो है या फिंगर impression वो आपका upload हो नहीं पाया और फ़ोटोज़ उसकी जगह पे आ गए। तो अब क्या करें, देखिए इसमें आपका जो आगे होगा वो एनटीए आपको बताएगा कि आपका फिंगर impression, थंब impression ये upload नहीं हुआ है, तो आप इसके लिए ज़्यादा मत घबराइए, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। करेक्शन के लिए तो नहीं मिलेगा, जब एडिट ऑप्शन ओपन होगा तो उसमें ये चीज़ आपको नहीं मिलेगा, लेकिन उसके पहले एनटीए आपको मेल भेज करके इस चीज़ को करेक्ट करने के लिए बोलेगा। नेक्स्ट जो एक प्रॉब्लम आई है, सिग्नेचर के साथ लोगों ने स्माइली बना दिया, और ये बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट होता है कि स्माइली जो है सो अक्सर लोग ऐसे कैजुअल में मतलब बना देते हैं, बट ये नहीं चलेगा फ्रेंड्स, इसमें भी दिक्कतें आ जाती हैं। सो सिग्नेचर के साथ कुछ भी आप नहीं कर सकते, जो भी आप उसमें कुछ भी ऐसा डॉट बना देते हैं, स्माइली बना देते हैं, तो वो सब जो है सो यहाँ पे अवॉइड करना है। सिग्नेचर के साथ डेट भी लिख दिया, चलिए कोई दिक्कत नहीं, बहुत ज़्यादा इशू नहीं है। अगर एप्लीकेशन फाइनली सबमिट नहीं हुआ है तो फिर आप इसको थोड़ा सा चेंज कर दीजिए, दूसरा सिग्नेचर upload कर दीजिए, और हो भी गया है तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है।
टेंथ की जगह, टेंथ की जो सर्टिफिकेट है उसकी जगह कोई और डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया, तो ये भी बच्चों ने किया है कि टेंथ सर्टिफिकेट की जगह पे उन्होंने माइग्रेशन कर दिया, टीसी कर दिया, कुछ ऐसी चीज़ हो गए। तो देखिए यहाँ पर भी आपको मीन्स जो एनटीए ने लिखा है उसमें डॉक्यूमेंट की जगह पे इस डॉक्यूमेंट का नाम नहीं लिखा है, इसलिए मुझे लगता है कि करेक्शन के लिए ये डॉक्यूमेंट आपको मीन्स फैसिलिटेशन में दिया जाएगा कि आप इसको करेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो दिक्कतें आई हैं लोगों को वो है present and permanent address different हैं, बट एक ही एड्रेस प्रूफ अपलोड हुआ। अब आधार कार्ड और बैंक पासबुक या कुछ भी ऐसा जिसमें कि उनका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस वो डिफरेंट डिफरेंट है, वो दोनों अपलोड उन्होंने किया नहीं, तो फिर कोई बात नहीं, ये भी आपको एनटीए मीन्स जब भी आपको एडिट ऑप्शन का होगा तो इसके लिए भी एनटीए आपको अलाउ करेगी, क्योंकि इसके बारे में भी ऐसा कुछ एनटीए ने लिखा नहीं है कि अलाउड नहीं होगा एडिट के लिए या करेक्शन के लिए। सिग्नेचर ब्लू इंक से किया है, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। Finger and thumb impression ink की जगह, ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक हमारे पास कॉल आया था जिसमें कि एक गर्ल चाइल्ड थी, उन्होंने बोला कि finger and thumb impression ink की जगह रेड लिपस्टिक से ले ली। बहुत ही अजीब बात है, लेकिन आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि आपका फिंगर एंड थंब impression कभी भी किसी और फॉर्मेट में नहीं होगा, वो सिर्फ और सिर्फ ब्लू या ब्लैक इंक में ही आपका होने चाहिए। तो इसके लिए आपको एनटीए फैसिलिटेशन नहीं देगी, इसलिए ध्यान से आप इस चीज़ को भी करिए। फाइनल सबमिशन एप्लीकेशन का हो गया है तो फिर आप हो सके तो एप्लीकेशन दूसरा कर लीजिए, क्योंकि ये आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा एग्जामिनेशन हॉल में, टेस्ट के दिन आपके लिए दिक्कतें हो जाएंगी। इसलिए आप इसको पहले ही करेक्शन में देख लीजिए कि इसको आप कैसे अभी ठीक कर सकते हैं। तो ये सारे जो भी इश्यूज़ हैं फ्रेंड्स, जो मिस्टेक्स है, इसको आप लोग करेक्ट कर लीजिए। अगर जो करेक्ट नहीं हो सकता तो भी आप कोशिश करें कि आप अब मीन्स ऐसे गलतियां दोहराएं नहीं, एंड कैंडिडेचर आपका मेंटेन रहे, इसलिए एररलेस एप्लीकेशन जाना ज़रूरी है। तो बने रहिए mycareerpathshala के साथ for latest update on NEET and counselling. ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप अपने फ्रेंड से भी शेयर करिए, लाइक करिए, और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching.